आप समका फिर से बढ़ स्वागते चीकिस ट्रेलर रियक्शन के नए वीडियो में और आज हम लोग रियाट करने वाले है कॉल आप डूटी ने उनका नया ट्रेलर रिविल कर दिया है बहुत रूमर्स थे कि इस साल कॉल आप डूटी उनका नया गेम लॉंच नहीं करेगी व आपको पता कि हमारा और कॉल डूटी का थोड़ा सा प्यार और तकरार वला रिष्टा रहा है क्योंकि हमने ब्लैक अप्स फोर जो लास्ट गेम था उसको बहुत एंजॉय किया बहुत मज़ा है वो गेम खेलने में जो कि सिर्फ मल्टी प्लेर गेम था बट लेटली उनके म क्या हम इस गेम को प्रियाउडर करेंगे क्या मेरे थौट से इस गेम को लेके हम सब चीज़े डिसकस करने वाले है तो हमारे साथ ज़रूर बने रहेगा वीडियो के आखिर तक सो विदाउट वेस्तिंग फ़दा टाइम लेट्स गेट इंट इंट दे वीडियो 3,2,1,let's go boys actual in-game footage noise ड्राफिक्स नवी उपी उपी अबस्क बड्राद करें! कि अबस्क पूची खुछ जा स्विछ्ट अबस्क पुछ the campaign mode is back boys campaign mode is back, this is story mode this is not a multiplayer October 25, you're guys I'll tell you why I'm excited, okay मुझे नहीं पता, I'm not sure क्या ये Captain Price है, क्या ये Captain Price है अगर यह Captain Price है तो guys इसका story mode बहुत ही बहुत ही डासो होने वाला है first and foremost I am impressed ठीक है मैं पहली बात बता तो कि मैं क्यों impressed हो अगर आप बोलोगे अभी तो तुम कह रहे तो कि Call of Duty में मैं मैंच में किंग ने मुलती you were disappointed and why are you excited first of all मैं Call of Duty के story mode campaign mode का बहुत बड़ा fan हूँ ठीक है अगर इस game में 100% story mode है guys 100% this is a story mode यह multiplayer footage नहीं है this is a this is a footage from their campaign mode ठीक है तो अगर campaign mode है तो मैं इस game को pre-order कर रहा हूँ ठीक है क्योंकि it's been a while कि मैंने Call of Duty का कोई भी story mode खेला है मैंने I think Modern Warfare 2 के बाद मैंने Call of Duty पर्चेस का नबंद कर दिया था the last Call of Duty which I purchased was a Black Ops 4 जो कि सिर्फ multiplayer था उसमें story mode नहीं था विल्कुल so story mode is making a return तो I am excited first thing तो मैं तो उसको I think pre-order I don't know अभी हम लोग ने बाकी information उन्होंने क्या-क्या reveal कि हमने वो पड़ी नहीं है वो भी अभी हम लोग आगे जाके देखेंगे कि इसके साथ उन्होंने क्या-क्या चीज़े रीविल किये हुए but guys I am excited for the story mode at least आगे देखते आगे क्या-काई so this is a in-game footage और देखा हमेशा Call of Duty के graphics हमेशा उस उस generation के लिए अच्छे ही रहे हुए है so graphics quality से कभी भी कभी भी complaint नहीं थी कि या इनके graphics अच्छे नहीं है या फिर अच्छा दीख नहीं रहा है textures अच्छे नहीं है lighting अच्छे नहीं है Activision को पता है कि अच्छे graphics कैसे बनाते है तो graphics तो अच्छे होने वाले इस game के no doubt about that yes guys this is this is Captain Price this is Captain Price मुझे बहुत modern warfare 2 वाली vibes अरे है बहुत वो मुझे feeling आ रही है nice यहाँ पर देखो guys like using a night vision goggles and फिर उसके बाद जो कि just like sweat teams के तरह attack करना जैसे अम लोग इंसे sandstorm में जैसे अम लोग खेलते है अगर वो चीज अगर campaign mode में आ रही है two or three short kills like quick quick kills अगर आते इस game में is campaign mode में it will be fun guys it will be fun बहुत मज़ेगा खिलने में मुझे यह जो यह जो footage है it it looks more like operation जो Osama bin Laden का जो operation हुआ था जो उसको अबोटाबाद में जो उन्होंने US Navy Seals ने जो mission किया था मुझे उसकी उसकी वाली फिलिंग आ रही है this is not this not this not this this is something Moscow Bisco type जो तक्तांक्स जड़ेट्स फिलिए जड़ेट्स नाइस इस अंडर पर संडर्परसें अडर्परसें अंडर्परसें इस अंडर्परसें स्ट्रेमोड़ तोर्य मोड़। इस नाइ टीजन गॉगल स्पिन के फाइट ले मजाने वाला है त्रस्ट में अन्दीस मजाने वाला ए अक्टबर 25 गाईज ऑक्टबर 25 ओके तो मैंने के दिया कि I am excited गाईज मैं ट्रेलर को लेके हाइप हूँ ठीक है अब हम लोग जाते हैं कि उन्होंने इसके साथ साथ क्या-क्या information रिविल की हुई है तो मैंने उसको अभी तक पड़ा नहीं है मैंने बस call of duty modern warfare का game spot का page open करके रखा हुआ है so we'll gonna read that कि उन्होंने क्या-क्या चीज़े mention की हुई है so the coordination has been revealed you may have guessed from the okay ठीक है modern warfare is a reboot of the 2007 game not a remake okay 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 so guys I guess the story भी थोड़ी सी change हो सकते it's a reboot it's not a remake तो I don't know हमें कुछ ने twist देखने मिलेंगे इसके campaign में पता नहीं अभी क्या-क्या क्या-क्या करते इसके साथ but modern warfare call of duty की एक successful one of the most successful series रही है ठीक है I think black ops 4 ने black ops 4 से भी ज्यादा modern warfare ही successful रहा है तो I think इस बार एक्टिविजन कुछ धमा का करने वाला है मुझे इस अभी तक मुल्टिप्लर का कुछ उन्होंने रिविल नहीं किया हुआ है एक लिस्ट ट्रेलर में तो तो में देखना होगा कि मुल्टिप्लर को लेके उनके क्या प्लान से आगे पड़ते हैं बते हैं विन्ग continually रहते हैं वी पर Wi-ंट हमें रहते हैं की अ क्बिशब पर एक्टिव थे और 10 Bij मुल्टन जान प्रặ्न के विकित टेलर का आग्ये सक्टन को रøल degane आपकर एक्रास्तिकरारश करें देकिंड पाटरन कन में इससेंगों को रख मार्ण यक लेने क्रेंट आ रहे कोतरा है क्प कटिंव तो पूर्ब सुनत करें अश्थरा मुंहाना सब्सक्राइट, पर मुट वसंतन का सब्सक्रा मॉट का कुनार देगे शुय। the campaign will carry over the multiplayer meaning you will always be working towards unlocking a new kill sticks perks and weapons nice guys यह fusion बहुत सही है अगर आप campaign mode में अच्छा खेलते हो अगर आप उसमें अच्छा प्रोग्रेस करते हो तो it will gonna impact your multiplayer as well तो multiplayer में आप शायद skins unlocked होगे नहीं characters unlock होंगे वहां पे नहीं पर्स अनलोग होंगे so yeah it's a good thing and as noted about the game will feature the what and as noted about the game will feature the cross play across all platform guys सबसे पहला जो मेरा fear था जो मैंने वीडियो के start में बताया कि हमारा थोड़ा सा प्यार और तक्रावला रिष्टा रहा है call of duty के साथ क्यूंकि pc players को lobby नहीं मिलते call of duty हमेशा console players के console players में ज्यादा famous रहा है क्योंकि वो हमेशा consoles को target करें but cross play platform इससे क्या होने वाला है कि वो हमारा जो सबसे बड़ा concern था कि हमें लोबी मिलेगी की नहीं I guess वो 100% हो जाएगा because there will be no separate lobbies for playstation no separate lobbies for xbox no separate lobby for pc players there will be a single lobby where all players will play oh akil are you watching this are you watching this brother guys मैंने story mode को लेके मैंने का कि I am hyped for this trailer but now I am super super hyped for this game this is a must pre-order game मैं इसको pre-order कर रहा हूँ I guess मैं कल ओपर सो इसको pre-order करूंगा अगर early pre-order करके हमें कुछ benefits मिलने वाले है तो I'll gonna pre-order this game for sure because this is the biggest biggest news first time in the history call of duty cross platform लेके आ रहा है cross play platform so guys yes I'm happy yo nice Activision will not be selling the standards isn't past that logs of new post multiplayer maps okay so there will be no season pass everything will be free I guess obviously season pass नहीं तो free होगा the original game launch not for PC and PC back into the season and went back to one of the most nice guys so सबसे पहले campaign mode is back modern warfare one of the famous series call of duty की वो reboot हो रही है तो second most important thing is that multiplayer obviously multiplayer will be there but it will be a cross platform जहां पर PC, Xbox and PlayStation player will be playing together so I guess there will be no lobby problem for Indian players and third is no season pass सारी चीज़े सारी map सब को available होगी no exclusivity guys I'm hyped I'm super super hyped क्या आप excited or call of duty को लेके का मुझे लग रहा है कि आपकी जो गिले शिक्वे है black ops को लेके वो शायद भी चले जाने वाले क्योंकि उन्होंने बहुत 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 बढ़ी अकमबैक किया हुआ है मुझे लग रहा है कि call of duty का यह जो साल है 2019 यह सबसे बड़ा साल होने वाला है क्योंकि they are back with all guns blazing they are back with all guns blazing so thank you so much active john thank you so much call of duty I am excited I think हमारी family be excited होगी inside news को लेके we are looking forward for more videos उनके और reveals आने वाले I guess यह gamescom नहीं हमारे E3 में I think यह gameplay शायद reveal कर सकते है उनका पहला gameplay so I hope guys आपको यह trailer reaction देखके मज़ा आया होगा क्योंकि उन्होंने बहुत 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 नहीं चीज़े उन्होंने उनकी information में provide की है जिससे हमें idea आ चुकि है कि यह game कैसा होगा और क्या-क्या चीज़े यह उस game के साथ हमें provide करेंगे so thank you so much guys यह trailer reaction देखने के लिए मैं आपके साथ ऐसे अलग-अलग trailer reactions लेके आऊंगा और call of duty modern warfare related और जो भी news आएंगी वो मैं news आपके साथ लेके आऊंगा thank you so much यह video देखने के लिए ज़रू इसको like करना आपके thoughts comment section में मुझे बताना कि आपको क्या लग रहा इस trailer को लेके और अगर आपने subscribe नहीं का तो ज़रू ज़रू subscribe करना so that's it from today's video I'll see you all in the next video till then keep gaming and keep smiling guys खिलते रहे और हसते रहे बाबाए